अजूू। मुझे फिर से वही विनाश का दिश्य दिखाई दे रहा है। कुछ भी करके हमें उस तीसरी दुरलबकुंजी को प्राप्त कर लेना चाहिए। तो फिर शौरया, अब जल्दी से हमें तीसरी चावी की लोकेशन बता दीजी। हम तोरण चाकर… तीसरी दुरलबकुंजी को प्राप्त करना बहुत ही कठिन होगा भीवान। क्योंकि तीसरी चावी निर्जीव नहीं, बलकि एक दानों के रूप में हम लोक में चुपी है। और इस दानों का नाम है तिक-टिक। अब ये खबर सुनके तिम्ना सा खुश हो जाएगी। तिक-टिक तो किसी टाइमर बॉम के हलाम जैसा नाम है। तिक-टिक इसी विसफोटक से ज़्यादा खतरनाक दानों है। आज तक जो भी उसे पकड़ने हिम लोक देया है, वो वापस नहीं आपाया है। अखिर, ऐसी कौन से शक्तिया है उसके पास, जो आज तक कोई भी उसका सामना नहीं कर पाया। उसदानों के शक्तियों के बारे में किसी के पास कोई जानकारी नहीं है। वो, इसका मतलब हमें उससे लड़ते हुए, उसकी कमजोरियों के बारे में और उसके शक्तियों के बारे में पता लगाना होगा. लिकन शौरियों, आपने हमें अभी तक यह नहीं बताया, कि वो टिक-टिक मॉन्स्टर अपने मॉन्स्टर वाले रूप से चावी वाले रूप में कैसे कनवर्ट होगा? टिक-टिक की शक्तियां केवल जादूई लोक में ही काम करती हैं, इसलिए अगर उसे धर्ती पर लाया जाए, तो उसका दानो रूप कुछी वक्त में पिखल जाएगा, और वो एक निर्जीव छबी बन जाएगा. बिल्कुल किसी शाक की तरफ, जिसकी पावर सिर्फ पानी के अंदर होती है. लेकिन ध्यान रहे, वो दाना दुरलप कुछी के रूप में आने के बाद, धर्ती पर नहीं गिरना चाहिए. वरना धर्ती का असपर्ष लगते ही, वो कुण्जी धमाके के साथ नश्ट हो जाएगी. फिगर नौट, शौरिया, पार्टनर ने आज तक एक भी काश ड्रॉप नहीं किया है, तो एक यी भी ड्रॉप नहीं होने देंगे. लेकिन शौरिया, प्रशन ये है, कि जब वो दानों पिगल कर वो दुरलब कुण्जी बन रहा होगा, तब उसे भारत नगर के लोगों से कैसे बचा कर रख पाएंगे हम? इस कारिया में, दुबा-दुबा हमारी सहायता करेगा. साथ में किसमत का खेल है. लुनलो, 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 लुनलो. सस्ता सुन्दर डिकाऊ, हमारा म्मान है एक दम डिकाऊ. यादावयो, यादावयो. ओ भाई, एक काम करू नहीं? फटापड, दो दरजन जाडू दे दो. एट पैकेट और ले लेते हैं, नहां, बत कीजिये अभी, हम अब और इतने सारे अनाज, इतने सारे तेल काम करेंगे क्या, बोलो नहीं, सुनो, इतना सस्ता समाल मिल रहा है, तो अगले हफते हम कुछ जरूरतमन लोगों को फ्री में खाना खिला पाएंगे, नहां, ये भी सह अगर ये बात है, सेल के टाइम भी अपना नहीं, लेकिन दुसरों का फाइदा देख रही है, अगर ये बात सबको समझ में आने लग जाए, तो दुनिया कितनी सुन्दर हो जाए, पंपर सेल है, साथ में किसमत का खेल है, हाँ, आप सबको जो सामान दिया गया है, उसके सा किसमत आजमाये, हाँ, हो जो कीजिए, कीजिये, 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 प्र०। धरब ऑ, जो ये, हमको भी गोवा टीपि लगी है, हाँ, हमें भी, अچ्छा, सब को you अरे चौंडर्याचिनेशन भाइक! आप सब की ट्रेंग की टिकेट आज शाम तक घर तक पहुंच जाएगी स्वास्थ रातू है? तो तयारी किजिये, कल आपको निकलना है नहीं जेकलना है अलो हलो, सब लो किर दो कर दो कर दो कर दो है अला निको अपदा! अरे चले जले जले! माँ, एक्चली मैं आप सब के साथ नहीं आपाँगा, कि कल से मेरे कॉलेज के एक्जम स्टाथ हो रहे है ठीकेर तो फिर हम भी नहीं जाते? अरे नहीं माँ, आप सब जाए ना, फैमिली से एंजोए करना मैं एक्जाम से इसलिए नहीं आपाँगा बहु ऐसा मत करो, उनी सो नवे से मैं गोवा जहने का सपना अपने मन में पाल रहा हूँ कम से कम उस सपने को तो पूरा होने दो हाँ, हाँ, इसली प्रीज, ये फ्रीके ट्रिप कैंसल मत कीजे अब जब मेरी पूरी बल्टन ही ये ट्रिप पे चली जाएगी तो अब मैं ही यहां रहे कर क्या करूँगा ठीक है, चलो भारत तकर को खाली कराने का प्लैन तो कामियाब हो गया अब उस टिक-टिक से मिल कर तीसरी दुल्लब कुझी को जल से जल्द हासिल करना होगा बहुत अच्छी ख़ब लेकर आएगी थैंक्स कुई दिम्ना साथ, लेकिन अब हमारा नेक्स मॉव क्या होगा कुछ भी नहीं, अब हमें बस कल तक इंतिजार करना है जैसे ही कल बालवीर उस दानव को पकड़ कर भारत में गर लाएगा हम लोग उस दानव का परंड कर लेंगी और पहले की तरह आप असली कुझी को नकली से बदल लें इसका मतलब गाय देगे दूद और पनिर खाएंगे हलवाई ऐसा मैं नहीं बोल रहा ज्वाला परी यह बात हमें जल सी जल चौरे तक पहुचानी होगी पर कैसे द्वानी परी हम तिम्ना साथ के चंगुल से कैसे बाहर निकल पाएंगे हुआ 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 अजिवे हुआ भूआ गैस बूर को अपना जीवन भूजे लगने लगाए कि वो हिम लोक में मेरी नीन खराब करने आया है मैं बालवीर और यहां पर तुम्हें अपने साथ ले जाने के लिए आया तुम समंदर को कटोरे में भर कर ले जाना चाहते हो बच्चों जैसी बात कर रहे हो बच्चा होने में बुरा ही क्या है अखिर बच्चे भी तो भगवान का रूप होते है नफरत है मुझे तुमारे भगवान से क्योंकि वो खुद दुनिया बना कर न जाने कहां सोने चला गया निकल जाओ यहां से बालवीर निकल जाओ देखो यह क्या हो रहा है उसका मतलब टिक टिक क्या पास समय को कुछ पल के लिए पीछे करने के शक्तिया है कहां छुप कर बैठे कहने को तो बहुत बड़े तानव लकिन बालवीर की शक्तियों से डर गए हिम्मत है तो सामने आओ तुम अच्छाई के रक्षक हो इसलिए मैं तुम्हें एक वोका और दे रहा हूं चले जाओ यहां से वरना बहुत बुरा अन्जाम होगा तुम्हारी धंक्या सुनने का समय नहीं है मेरे पास चलो मेरे साथ तुम्हारे पास समय कम है लेकिन मेरे पास समय ही समय है ये लो हो तेक तेक अपनी चल से बार बार समय को पीछे ले जा रहा है मुझे और गातक वार करना होगा कर तेक साथ वार ठक जपनी तेक समय है वपनी पुछ ऑनी बार को अवण्हपन तक तो अवण्हपनाई गे प्ली अवणपने लेकिन मेरे लेकिन हाँ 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 लगता है तो मैंसे नहीं मानोगे हाँ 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 हम लोग से ले जाने आई थे तुम मुझे और अब अर्फ के अंदर बालवीर की कबर बन गई हाँ तरह से अगता है जाने जी आप एक प्राइस थेंश जाने जी अप बिल्कुल थेंशे तरह से भाट पाइन अप अपना मेडिकल कॉंफरेंच अटेंट कीजिए शांती से आपको राच करने आपको रात करने है एक मिनट दीजिए मुझे तुम्हारी मम्मी यहां होती ना, तुम्हें थकपड़ इफेक्ट दिखाती ही। हाँ, सब तुम्हारी मेज़े सवाए। अभे, मिष्णा! दादाजी, अरांस? दादाजी की जान लोगे क्या? मेरा अल्फबेट के कैपिटल N.A. से ठोटा है बनातो होगे? दादाजी, आप ठीक हो ने? अरे, रिंखू, एक करूना बेन तुम्हारी ममे से भून पर बात करी थी। और बतादी इतने दर में अचनक किसी ने जोड से पीछे से धका दे दिया। बोलो! अरे, सॉरी, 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 मिश्रा जी, सॉरी, गिरपड़ जी, वह अचानल धका लगया पीछे से मुझे कोई बात नहीं करूना जी, ऐसे चोड़े-चोड़े डबब में बड़ी-बड़ी धका मुकी होती रहती है अरे, महू, इसमें किसी को सॉरी, थैंक्यू कहने की कोई ज़रूरत नहीं, वैसे भी कहां कुछ तुटा-फुटा है सिवाई मेरे अरे, दादा-जी, वैसे हम कितने सालों से फ्लैन कर रहे थे कि गोवा जाते हैं गोवा जाते हैं बिना फ्रैन के मोका मिल गया, हाँ कितने खुशी की बात है? बात कुशी की बात है खुशी का है? अरे, यह दो बाते आला के गिर पड़े है? कॉपी, कॉपी है, नादा-जी चलो, समान, समान ले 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 लाट समान, समान, समान जाना तू इसर से बिन्डो सीट थाली करनी है क्यूँ? तुम दोनों ने रिजर्वेशन करवाई है अ सुटली, जोप चाबी सीट थाली कर दे वरना वरना क्या, हां? वरना क्या? बिजार, तुम्हारे बीच में बताओ अरे, मैं बीच में काह पड़ रहा हू मैं तो यहां साइड में गड़ा हूँ चिंटु चिंटी तुम दोनों बीच में आरे हो क्योंकि मैं और सुत्ली इस बेठे हुए हैं और तुम दोने हमें जबरज़स्ति उठने को खेह रहे हो मैं सीट नमबर 11 है और सुत्ली का 12 तुम अपनी सीट पे बैठे हैं ना अरे लेकिन अज़स्मेंट भी दो के चीज होती है ना है तेरी बात तुनों खुशी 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 है सीट खाली कर दो ओके तुम लोग उपर बाले सीट पे बैठे जा है ना हमें विंडो सीट दे दो अच्छा ठीक है यह लोग उट जाएंगे लेकिन चिंटू तुमें विंडो सीट से इतना क्या लगाव है अखिर करोगी क्या तुम वहाँ बैठकर हवा कहूँगा तुमें क्या पहले से भरी हुई कम है क्या क्या बुला है कुछ नहीं कुछ नहीं कुछ नहीं नहीं है चाहिए अरे ये क्या होने में जाएंगा चिंटू अब जब ट्रेन शुरू यो जाए कि ना, तो जीं भर के हवाखा को चाहना, अरे यार को को बुजय निकालो औरे चिंडी खीट क्या हो चिंटू वेंडो सीम्ट अच्छी लग थाइय कि नहीं हाँ? ने, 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 मुझे विंडोसी चाहिए ही नहीं, मैं उबवली बर्त वाराम कल लूँगा, हाँ? तुम लोग एंजॉई करो ओ, तुम बना नीचे! आने वाले हो क्या? ठीक है, मैं को यो और बेड़ जोँगा चल चिंटी अरे आने वाले हो, आने वाले हो, आने वाले हो, तुम लोगों को बहुत जल्दी पता चल जाएगा कि तुम लोग रेल की सवारी नहीं, बल्कि अपनी मौत की सवारी कर रहे हो अब इस रेल को रोकने के लिए अगर बालवीर या परियो ने किसी भी जादू का प्रियोग किया तो ये अगनी यंत्र सक्रिय हो जाएगा और इन बेचारों की अंतिन यात्रा शुरू हो जाएगी कर्वादी वपाँ त्रेनार समय तो पहले कैसे निकल गई अभी तो 10 मिनट बाकी है ठीडी एठीजी आए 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 ये क्या हो रहा है? हम ट्रेन के लोको बालेट यहां स्टेशन में हैं और ट्रेन खुद चल पड़ी अब ये दोनों बालवीर इस रेन को रोकने के लिए यहां पर व्यस्त रहेंगे और वहां रे और भेमार अपना काम पूरा करेंगे उस कुझी को प्रात्त करने का ये ट्रेन चला कॉन राहे पर वो पता नहीं लेकिन ट्रेन में चलो जल्दी अगर ट्रेन गई तो ट्रेन भी जाएगी और नौक्री भी चलो अब इस गाड़ी के अंदर ना तो कोई चा सकता है, ना इस गाड़ी से कोई बाहर आ सकता है और ना ही ये गाड़ी रुक सकती है वर्फ के नीचे क्या कर रहे हो बालवीर? चाबी डोड़ रहे हो क्या? अपने मूर से बड़ा फल चबाने वालों के अक्सरदान टूख जाया करते हैं लेकिन अब तो शायद तुम्हें अकल खाँ क्या तुम्हें किसी ने सिखाया नहीं कि बड़ों पे हाथ नहीं उठाते? मुझे थोड़ा नुशासन सिखाना पड़ेगा तुम्हें मेरी समय को पीछे करने वाली शक्ती तो तुम्हें देखी चुके हो अब दूसरी शक्ती भी देख लो क्योंकि इसके बाद तुम कुछ भी देखने के लाइक नहीं रहोगे अगर यह और थोड़ी दिर मेरी आखों में देखता रहा तो मेरी आखों की रोश्णी हमेशा के लिए चली जाएगी मुझे जल्दी इसे रोकना होगा हुआ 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 समाइक को घुमाने का बहुत शौक है ना तुम्हे अब तुम भी थोड़ा गोल-गोल घुमला हुआ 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 तुम्हे देखकर लगता है डर और दर्द का मज़ा पहली बार मिला है तुम्हे चलो हार का स्वाद भी चखा देते हैं तुम्हे हुआ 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 अब और देर के लिए समय तुम्हारे हाथों की कत पतली नहीं है दानव के रूप पे तुम्हारा जिवन समापतू अब बाकी के जिंदगी दुलब को जी बन कर गुजारना अब जिया हुआ हुआ यह जहां तुम्हारी शक्तिया काम नहीं करेंगी हुआ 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 मा मा, आप इस यंद्र को कही सुरक्षित करड़ीची, तुकि इसी की मदद से यह समय को पीछे कर सकता है. यही इसकी अस्री ताकत है. झाप यही तुकि नहके मकुपकरां, लुछ भादो यही तुकि अन्हमें कर कही सिर्दा क को के आप है. यétais यहीऊ होरा है . आृुकि ये ö झाल झाल